अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my YouTube channel your home teacher.
अस्सलाम वालेकुम। Amazing World Oxford book 1 based on national curriculum 2020। आज हम करेंगे unit number 5 games and rules. Games and rules. Unit number 5 games यानी खेलों और उसके उसूलों के बारे में है। इसमें बच्चे खेलों की अहमियत जान सकेंगे कि इससे सेहत जो है वो फिट रहती है, ब्लड सर्कुलेशन जो है वो इम्प्रूव करती है और इसके rules के बारे में जानेंगे कि rules कितने ज़रूरी हैं और ग्रुप जो है ग्रुप फॉर्म में या टीम वर्क क्या होता है उसके बारे में जान पाएंगे। वर्ड्स टू लर्न, नए अल्फाज जो बच्चे यहाँ पे सीखेंगे। सबसे पहले वर्ड्स टू लर्न में है rules. Rules उसूल, a statement of what must or must not be done when playing a game. जब भी कोई खेल खेला जा रहा हो तो उसमें क्या ज़रूरी करना है, या मस्ट मीन ज़रूरी, मस्ट नॉट बी डन क्या नहीं करना और क्या करना है। स्टेटमेंट कोई ऐसी बातें, ऐसे उसूल, ऐसे जो आप लोगों को बातें बताई जाएं, उसूल व ज़वाबित जो करना है और जो नहीं करना, उनको rules यानी उसूल कहा जाता है। टीम, टीम का मतलब है ग्रुप फॉर्म में काम करना, चाहे वो games में हो, चाहे आप क्लास वर्क एक्टिविटी में भी ग्रुप्स बना सकते हैं, group A, group B, group C, ठीक है। किसी के आप उनका जो, अ, पर्टिकुलर उनकी जो स्किल्स हैं उनको पहचानने के लिए। तो टीम का मतलब है group, a group of people, लोगों का एक group, who play a particular game, जो कोई भी एक ख़ास, ख़ास यानी खसूसी गेम खेले, आर स्पोर्ट्स कोई भी खेल, against another group of people, एक ग्रुप जब दूसरे ग्रुप के मुखालफ, मुखालफत में गेम खेलते हैं, आउटडोर हो या इनडोर हो, वो ग्रुप यानी टीम कहलाता है। Third one is collaboration. Collaboration mean ताउन करना। द एक्ट, एक्ट मीन अमल करना, वर्किंग काम का, विद अनदर पर्सन किसी भी बंदे के साथ, और ग्रुप या किसी ग्रुप के साथ, कि चाहे किसी एक बंदे के साथ आपका काम करना का जो मतलब डीलिंग है, और या ग्रुप के साथ यानी किसी टीम के साथ आप कितनी ताउन करते हैं, उसके साथ मिलजुल कर काम करते हैं। This is called collaboration. Page number 33, we play different games at home and in school. हम बहुत सारे डिफरेंट मुख्तलिफ games खेल खेलते हैं एट होम घर में, एंड इन school और school में। Some of games, some of the games उन खेलों में से कुछ, example, for example, e g mean for example, मिसाल के तौर पर ludo and checkers. Checkers and ludo जो हैं वो ऐसे games हैं जो प्लेट खेले जाते हैं इंडोर्स घर के अंदर, यानी बाहर जाना नहीं पड़ता। My favourite game to play at home is, अब आप अपने गेम के बारे में फेवरेट पसंदीदा गेम खेलना आपका घर पर ही कौन सा है, ludo है या कोई और गेम है तो वो आप इसमें लिख सकते हैं। अगर ludo है तो ludo मेंशन कीजिए, कैरम बोर्ड है वो भी इंडोर खेला जाता है।
फिर सेकंड पर है my friend's favourite game to play at home. फिर पहले अपना बताना, फिर अपने फ्रेंड्स के बारे में बताना कि आपके दोस्त कौन सा गेम खेलते हैं जो कि घर पर ही खेला जा सकता है, वो आपने इसमें मेंशन करना है। चाहे ludo लिखते हैं, चाहे कैरम बोर्ड लिखते हैं, या इसके अलावा कोई एक और कोई एक और ऐसा गेम हो जो आप खेल सकते हैं, कोई भी हो वो आप इसमें मेंशन कर सकते हैं। But when we play together, लेकिन जब हम इकट्ठे खेलते हैं, प्ले खेलना टुगेदर इकट्ठे, our favourite games to play is, तो हमें कौन सा खेल खेलना पसंद है, यानी जब आप ग्रुप फॉर्म में होते हैं तो आपको कौन सा गेम खेलना पसंद होता है। It may be cricket, it may be football और any other game which do you like. अगर आप इकट्ठे हों, चार पांच बंदे हों, सात आठ हों या ग्रुप फॉर्म में हों, तो आप कौन सा खेल खेलना पसंद करते हैं। So you have to mention, you have to write the name of that game over here. तो इसमें मिसालें दी गई हैं। frisbee, वो जो हवा में गोल सी एक प्लास्टिक की प्लेट सी होती है उसको फेंकते हैं, वो वाली है। cricket है या football है। और team games, ये टीम यानी ग्रुप फॉर्म में खेली जाती हैं और घर से बाहर खेली जाती हैं मैदान में। It is always fun to play together, हमेशा, ऑलवेज हमेशा, फन मज़ा, मज़ा देता है, ये हमेशा मज़ा देता है। टुगेदर गे, गेम जब आप खेलते हैं इकट्ठे होकर टीम वर्क में, तो ये बहुत मज़े का लगता है बच्चों को भी, चाहे वो बड़े भी हों। Playing games together teach, teaches us discipline, to share and to collaborate. अच्छा, जब आप इकट्ठे games खेलते हैं, खेल खेलते हैं, तो ये गेम खेलना इकट्ठे मिलजुल कर, तो ये क्या सिखाता है? discipline सिखाता है, ठीक है, नज़्म व ज़ब्त। discipline में नज़्म व ज़ब्त, क्या तौर तरीके हैं, कैसे खेलना है, किस तरह खेलना है, कौन से उसूल हैं जिनको आपने मानना है, ज़रूरी है, उन पर अमल करना है, किसको अवॉइड करना है यानी बचना है, ठीक है, टू शेयर, और <clears throat> कैसे शेयर करना है एक दूसरे के साथ, शराकत करनी है और कैसे ताउन करना है। तो ये सब team games जो हैं वो हमें सिखाती हैं। पेज नंबर 34 पर देखिए, some games are played outdoors. कुछ ऐसी games खेले हैं जो आउटडोर यानी घर से बाहर खेली जाती हैं। For example tennis, frisbee and basketball. ये टेनिस है, ठीक है, टेबल टेनिस जिसको कहा जाता है, frisbee और basketball जो बास्केट एक पोल के साथ लगी होती है उसमें बास्केट फेंकी जाती है। तो ये सारे आउटडोर games हैं जो इंडोर नहीं होते। <clears throat> Outdoor games such as football provide us exercise which is essential for our good health. जो बाहर खेली जाने वाली games हैं, चूँकि उसमें जंपिंग वगैरह आ जाती है, इंडोर में तो आप बैठे रहते हैं ना एक ही जगह पे, जैसे ludo खेले तो उसमें आपकी एज सच कोई फिज़िकल एक्टिविटी, जिस्मानी वर्जिश नहीं होती, जैसे कि football, cricket वगैरह में भाग दौड़ होती है, basketball में इसी तरह टेबल टेनिस में आपकी आर्म्स की exercise होती है, आप मूव करते हैं। तो सच टाइप ऑफ games जो हैं वो आपकी अच्छी सेहत के लिए इसेंशियल, बहुत लाजमी है, ज़रूरी हैं और अच्छी हैं। क्विक रिव्यू में देखिए, write the name of the game under each picture. There are some pictures given, so you will have to write the names of these games. तो फर्स्ट वन देखिए, बास्केट है और बॉल है, so this game is basketball. यहाँ पे देखिए ये बॉल है और इसको फुट से वो किक लगा रहे, so this is football game and this is also called a cricket game. ये तो हर एक बच्चे को भी पता होगा। सो नेक्स्ट देखिए पेज नंबर 34 पर ही लास्ट पैराग्राफ, rules. Rules teach us, उसूल हमें सिखाते हैं, discipline, नज्म व ज़ब्त, बाय टेलिंग हमें बताते हैं, अस हमें, हाउ टू बिहेव कि हमें कैसा रवैया, बिहेव कैसा, बिहेव मीन सलूक, रवैया, दूसरे के साथ आपका कैसा बिहेवियर है, ठीक है, कि आपने औरों के साथ अपना कैसा सलूक रवा रखना है। तो ये सारे नज़्म व ज़ब्त उसूल हमें यही सिखाते हैं कि आपने कैसे चलना है अपने बिहेवियर से। दे आर इम्पोर्टेंट, ये बहुत अहम, अहम है, अहमियत रखते हैं। क्यों? बिकॉज, क्योंकि दे हेल्प अस, ये हमें मदद देते हैं, create a fair and happy world for everyone, क्योंकि ये हमें मदद देते हैं कि हम क्रिएट कर सके, बना सके अ फेयर, शफाफ एंड हैप्पी वर्ल्ड और खुशगवार दुनिया जो है हम क्रिएट कर सके, बना सकें फॉर एवरीवन, हर एक के लिए। चूँकि आप देखिए छोटी सी बात अगर उसको ना मानी जाए किसी उसूल को, उससे बिगाड़ पैदा होता है, आपस में लड़ाई भी हो सकती है। तो उस चीज़ से बचने के लिए rules को, उसूलों को फॉलो करना इंतहाई ज़रूरी है। When we play together, जब हम इकट्ठे खेलते हैं, we must always follow the rules of the game we are playing. तो हम जो गेम खेल रहे हैं, जो खेला जा रहा है, जो भी उसके उसूल व ज़वाबित आपको दिए गए हैं, उन सबको मानना ज़रूरी है। Rules टेल अस, उसूल हमें बताते हैं how to play a game, के गेम को कैसे खेलना है। Everyone is happy when we play by the rule, जब हम games के मुत-, rules के मुताबिक गेम खेलेंगे और इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करेंगे तो हर कोई खुश होगा, कोई हाथापाई, कोई लड़ाई, कोई बदमज़गी नहीं होगी। Rules help us to keep the games fair for everyone, यही उसूल हमें मदद देते हैं कि हम games को हर एक के साथ साफ शफाफ रखें और गेम अच्छे तरीके से हो सके।
माइंड मैप यानी इस पूरे चैप्टर का खुलासा। Rules असल में क्या है? Rules टीच अस discipline, हमें नज़्म ज़ब्त बताते हैं कि कैसे रहना है, कैसे बिहेव करना है एक गेम को करते हुए। Tell us how to behave, ये हमें यही बताते हैं कि हमने कैसे rules को फॉलो करना है और दूसरों के साथ किस तरह हमने अपना रवैया रखना है। Tell us how to play a game, rules हमें ये भी बताते हैं कि एक गेम को कैसे खेलना है। और rules उसूल हमें ये भी बताते हैं keep games fair for everyone, ताकि किसी के साथ ज़्यादती ना हो और हर किसी के साथ बराबरी का सलूक हो और अच्छे फेयर तरीके से, शफाफ तरीके से गेम खेला जा सके। चैप्टर रिव्यू को देखा जाए, fill in the blanks using words in the box. There are some words given, rules, cricket, indoors, discipline. Number 1, dash is an example of team game. कोई भी वो गेम जो टीम फॉर्म में, ग्रुप फॉर्म में खेली जाती है, उसकी एग्जाम्पल एक गेम बताए, cricket. Ludo is played, ludo खेली जाती है कहाँ? इंडोर यानी घर के अंदर। Number 3, rules teach us, उसूल हमें बताते हैं discipline, discipline को कायम रखना, by telling us how to behave, जो कि हमें बताते हैं कि हमें कैसा अपना रवैया रखना है औरों के साथ। Number 4, we must always follow the dash of the game we are playing. हमें हमेशा फॉलो करना है, मानना है उन किसको, उसूलों को जो गेम आप खेल रहे हैं। ठीक है, तो ये एक प्रोजेक्ट है एज एक्टिविटी के तौर पर। What is your favourite game और identify at least 3 rules of your favourite game, यानी जो गेम आपको पसंद है उसकी कोई सी 3 rules आपने बताने हैं। और participate in your favourite team based game with your classmates, यानी क्लासमेट्स के साथ जो आपके क्लास फेलोज हैं उनके साथ किसी जो टीम बेस्ड गेम है उसमें पार्टिसिपेट करें, हिस्सा लें। और do you think it is easier to play with or without rules, तो आप ये भी बताएं कि जो rules आप फॉलो करते हैं तो ये rules के बगैर खेलना ज़्यादा बेहतर है या अच्छा है या rules को फॉलो करते हुए। तो that's what, that was the end of this chapter, rules, games and rules, unit number 5। और बस जी, और इसका एंड हो गया है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो या आपके जहन में कोई भी क्वेश्चन हो तो प्लीज़ क-, comment करें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो subscribe करें, like एंड share कीजिए। और आपकी कोई रिक्वेस्ट हो तो प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। अल्लाह हाफिज़, खुश रहिए।